हेलो लानर्स मैं फिर से आगे आपके साथ एक चमकती धमकती अपडेट के साथ तो सर आज क्या लेकिया है आज की अपडेट कुछ इस प्रकार है आपको पता होगा अदानी गुरूप के बहुत ही जाने माने सेलेबरिटी है यहीं एक तारा क्या गौताम अदानी जी ने एक नियूस निकाली है जो अभी राजिस्थान में समिट हुआ था उसमें कि वो अब राजिस्थान में अगले आने वाले तीन से पास साल में 65,000 क्रोड रुपीज इन्वेस्ट करेंगे हाँ आपने इंदम सही सुना 65,000 क्रोड रुपे 65,000 क्रोड रुपीज विल बी इन्वेस्थेड बाए दी अदानी ग्रुप इन राजिस्थान इन नेक्स 3-5 यर्ण अब वट इस 65,000 क्रोड जो ये इन्वेस्ट करना चाते हैं इसका जो ये करने वाले हैं जो ये प्लैन करते हैं इसका इकनोमिक इन्पैक्ट क्या होगा and how is it going to affect the economy of राजिस्थ अधानी ग्रूप का अल्रेडी ठीक है यहां पर बहुत बड़ा financial establishment अल्रेडी है अधानी ग्रूप तीन से पाँच बड़ी-बड़ी cement industries अल्रेडी established किया हुआ है cement panels अल्रेडी लगाए हुए है cement establishment है इनकी राजिस्थान में अब उसी चीज में यह और 65,000 करोड कर रहे हैं पहले मैं आपको एक idea देता हूँ कि where is this money going to be put in यह राजिस्थान के अंदर 10,000 MW की capacity वाला solar panel जिससे आप सूरज के energy catch करते हो solar panel setup करने वाले हैं which will have a capacity of generating 10,000 MW of electricity और इन राजिस्थान इटसेल्फ उसी के साथ साथ इनकी जो existing cement factories है उनको यह expand करेंगे ठेक है और नई facilities को improved facilities को उस cement plant में ले के आएंगे मतलब एक plan है solar panel का business implement करना cement के business को expand करना नई factory setup करके और तीसरा जो एक तरह से आप बोल सकते हो अदानी group is doing something for the society जैपूर के airport को upgrade करने का कारोबार तेक है को बोलते न हमारे इसमें उसका भार उसका जिम्मा उठाया गया है अदानी group द्वारा कि यह इस 65,000 करोड के project में जैपूर का जो airport है उसको भी develop करेंगे so this is the plan उस 65,000 के करोड का break up properly नहीं अभी तक news में आया है कि कितना proper break up होगा but the major areas is कि solar panels set up होगे, expansion होगा, cement plant का और साथी साथ जैपूर के airport को किया जाएगा upgrade क्योंकि जैपूर के airport काफे simple है मैं हाल फिलाल में जैपूर होगा हूँ it's very standard but उस standard को better बनाने के लिए making something like Delhi और even Kolkata और Mumbai इस तरह का program किया जा रहा है अब अगली बात यह आती है यहां पर सामने कि सर इसका economic significance क्या होगा भाई यह एक नम simple सी बात है इस अप्ग्रेट projects will be done दो तरह की employment create होगी एक direct एक indirect direct employment create होगी उन लोगों के लिए जो यह plant के development या project के development में involved होगे इंडिरेक्ट employment create होगी उन लोगों के लिए जो इन projects में अब काम करेंगे projects develop होने के बाद प्लस इससे गुजरात की economy को भी growth मिलेगी क्यों because the state का जो GDP है वो बढ़ेगा production बढ़ेगी cement की production बढ़ेगी वैसे गुजरात is one of the largest cement producing states उसके बाद अगर यह जादा हो जाएगा plant expand होगा तो अदानी will provide not only employment will contribute to the country's GDP in a higher level तो मतलब फाइदा हमें क्या चीज़ का होने वाला है फाइदा हमें होने वाला है GDP growth का employment का और area development का वो तो होना ही है और अगर आप newer technologies use करते हो तो उससे आपका cost effective भी हो जाएगा जिसकी वज़े से आपके ultimate consumers के लिए cost भी brought down हो जाएगा तो यह एक update थी अदानी group की वज़े से अदानी group के बारे में main headline यह है कि अदानी group is to contribute 65,000 करोड रुपेस towards the development of Rajasthan in the next three to five years एके this can be extended over to a period of seven years as well depending कैसे होता है यह चीज़ कैसे plan जाते है उन्होंने अपने summit 2022 में बहुत क्लियरली बता है कि यह हमारा plan है the rough estimate is around 65,000 करोड which we are planning to invest now this will move according to the circumstances जैसे जैसे और news इस पर बढ़ेगी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा अभी के लिए Rajasthan के लिए बहुत अच्छी news यह है कि अदानी group ने अपना direction उनकी तरफ लगा दिया they are coming to develop Rajasthan okay guys thank you so much for watching tune in for the next video अभी यह series में video बहुत सारे आएंगे small capsule series में please channel को like subscribe share जरूर कर लिजएगा जिसमें आप और जादा content ला सके और वो जो notification bell है उस पर all click कर रहे न कि जबी भी इस channel पर कोई भी notification आए कोई भी video आए किसी भी teacher का drop करें तो आप जरूर से देख लो कि पूरे channel पर content एकदम भरा पड़ा है बढ़िया बढ़िया content है सब बढ़िया है बस आप channel को subscribe ठोक दीजे और किसी चीज़ के tension मत लिजे हम आपके साथ है thank you so much family for watching like share subscribe and share the video thank you आप